प्यारे दियार्थियों, आज हम देखेंगे कि Mathematics में Maxima और Minima क्या है Maxima का मतलब होता है, Maxima को हम Math की भाशन में कहते है, Maximum Value of of function और domain of function और Minima, Minima, जो हो Minimum Value है, Value of function जिसको हम F कहते है, हम एक graph दनाते हैं, this is a graph 0 और इसमें हम देखते हैं कि कहा Maxima Value of function है, देखिए, यह function है, ओके इस पॉइंट पे और इस पॉइंट पे और इस पॉइंट पे और इस पॉइंट पे और इस पॉइंट पे This is x, this is c, this is function fc , or this is function c-h, function c plus h this is c-h and c-plus h अब यदिय यह अम्या लिखेंगे we can say here maximum value of function function होगी कहाँ पे होगी at c is equal to x जहाँ c जो है x के बर्ब हो if यदि कोई theta value है tell you at that point पे हो at that point कहाँ पे जहाँ जो f c है वो बड़ा है किस से f c-h यह तो है बिल्कुल cd से बाता है यह इससे बड़ा है butter एक और भी बात कहिए है कि जो function है cf वो बड़ा हो f c-h यह तो butter यह तो बड़ा लग दा है अगर c x के बराबर है तब ही होगा maximum value function की जब c x के बराबर ही अगर x के यहां से हम आपते हैं तो अगर c का function लेती हैं तो वो उससे बड़ा हो जाता है अगर यह कंडिशन पूली होती है तो maximum value function होसकती है otherwise नहीं अगर दूसरी कंडिशन से हैं दूसरे में भी एक ऐसे ही बनायते हैं यह y है यह x है इसमें भी हमने c ले लिया यह function c ले लिया अगर यह ऐसा slow बने है और यहां function c plus h हो और यहां function c minus h हो यह है c minus h और c plus h तो minimum value और function कहां होगी है जहां पे at the point c ले लिया अगर यह condition ने दी यह जो theta है at that point theta भी value at that point जहां पे function c less than function c minus h and function c less than function c plus h तो यह है जो है maximum value भी निकल सकती है minimum value भी function कहीं निकल सकती है